द्यूस क्लिक पर आपका स्वागत है आज चर्चा करेंगे बोईंग 737 MAX प्लेन जो है वो ग्राउंड कर दी गई है दुनिया में पहले अमरीका उसको ग्राउंड नहीं किया था अब अमरीका ने भी उसको ग्राउंड कर दिया है तो यह उड़ नहीं रहे इस वक्त क्योंकि पहले लाइंस एयर की फ्लाइट इंडूनिशा के पास क्रैश की थी करीब चार-पाँच महिना पहले अब दुबारा एक एथियोपियन एयर लाइंस की बोईंग 737 MAX वर्शन जो है वो क्रैश किया है कुछ ही दिन पहले रहू यह फ्लाइट जो लाइंस एयर का जिसके बार जैसे लाइंस एयर का क्रैश हुआ थी अपको दिख रहा है यह नीचे बाला जो ग्राफ्ट देखेंगे वो यह दिखा रहा है की जहां जहाँ जहाँ होना चाहिए था जो कि जुक्य आपर वाला जे जु लकीर है वह दिखा रहा है की ऊपर जा रही है एरीक्राफ्ट तो है कि इंजिन से एक signal मिलता है जहाए के control सिस्टम में उसको लगता है कि ये कुछ जादाइँ उन्चाई की तरफ बढड रहा है और इसका आगे का हिस्सा जो है उसको नीचे कर देना चाहिए उसको कई उसको नीचे कर देना चाहिए तो वह नीचे कर तो पाइलेट सुछता है वही है यह नीचे कीम हो गया घंश तो ऊपर चाहिए व फिर उसको ऊपर करना ना चाहिए तो यह पाइलेट और ओटोमैटिक सिस्टम के बीच में जगड़े में वो हवाई जहाज वो दिख रहा है आपको टग अफ वार जो हो रहा है वो दिख रहा है आपको जहाज को ऊपर जाना चाहिए उसके जगह वो ऊपर चड़ता नहीं है और धीरे धीरे फिर वो नीचे आप तो यह जो सिस्टम है आप जो कह रहे है कि आटोमैटिक सिस्टम जिस फ्लाइट पात है बहुत स्टीप बहुत बहुत जल्दी चड़ रहा है इस तरह नहीं होना चाहिए तो इसको जब ऐसी स्थिति दिखाई पड़े तो उसको नीचे कर देना चाहिए आप जो कह रहे हैं कि आटोमाटिक ही नहीं पर इस आटोमाटिक जो आपको MCS सिस्टम में क इसा नहीं कि मैनुवल मोड बे कर दे पाइलेट तो यह काम नहीं करेगा मैनुवल मोड बे भी यह काम करता रहता है यह अलग एक आटोमाटिक सिस्टम है सिर्फ जिसका काम है इस नो इसको नीचे करना अगर बहुत ज़्यादा उसको लगता है और इसमें पाइलेट के उस साइड में वो जो एक लिवर है उपर नीचे करने का एरक्राफ्ट को उसको आटोमाटिकली पाइलेट को उसको आफ करना पड़ेगा आटोमाटिक जो उसका है ट्रिम है उसको आफ करना पड़ेगा तब जो है यह सिस्टम नहीं काम करे पर यह चीज बोईंग के में नहीं है उन्नों ने ठीक से ट्रेनिंग लगता है कि नहीं दिये पायलिट को कि यह करना पड़ेगा तो पायलिट इसमें कन्फुझन के टाइम होता है जब एरक्राफ्ट टेक-उफ करता है सड़न Лी उसको लग रहा है कि उपर नीचे उपर नीचे हो रहा है तो उसी इसको बंद करना चाहिए, ट्रिम को बंद करना चाहिए, क्योंकि उसके सामने मैन्यूल में नहीं लिखा। यह जो आप कहरें कि manual भी नहीं रिखा, ट्रेडिंग की बात आप कर रहे हैं, अब जो साफ है कि manual भे यह थी नहीं, बोईंग ने कभी भी इसकी operative procedures भी यह बात की उलेख नहीं किया था, दूसरी बात यह है कि lion's air flight के बात उन्होंने एक advisory दी थी कि अगर ऐसी हकीकत हो तो यह कभी इस तरह से pilots के सामने आये नहीं था, असली बात जो training की जवाब बात करते हैं, तो यह अब जो ख़वर बिल रही है, कि Boeing ने company को बताया था, जो airlines company है, उनको बताया था, कि इस पर training की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, flying characteristic इस aircraft की, पुराने 737 जैसा ही है, इसी लिए system यह जो है, नई चीश थी, और इसका खासियत कि यह manual mode पे भी काम करता, पाइलिट्स को नों मालूम था ना इस पे भी है, ट्रेंड हुए थे, बिलकुल, और कई airlines जो है, एथियोपियन हुआ, lion air का आपने जिकर किया, हिंदुस्तान में spice jet है, वो तकरीबन 12 aircraft max के वो चलात है, करीब 3 या 5 जेट के हैं, तो अगर 10-12 aircraft कोई airline चला रहा है, उनके total 100-120 जहाज के बीच में, तो कितनी training उन pilots को मिलती है या नहीं मिलती है, यह कहना थोड़ा सा मुश्किल होता है, और advisory तो Boeing काई सारी निकालते रहते हैं बीच में, तो किस पे pilot ध्यान दे, ना दे, अग के लिए special advisory होनी चाहिए, manual के अंदर उसको लिखना चाहिए, नया manual उसको issue करना चाहिए, और special training करवाना अनिवारियो होना चाहिए, जो लगता है कि Boeing नहीं किया. इसके बारे में, जहाँ पर ज्यादा 737 MAX systems है, जैसे American Airlines 2-3 में, काफी संख्या भी ये fly करती है, वहाँ पर भी pilots ने complain किया है, अब ख़बर में आई हुई है, कि ये हमें बताया नहीं गया था, training नहीं दिया गया था, और ये चीज़ जो है, एक counter intuitive है, वैसे पता नहीं चलता कर चुके है, पर क्यों ये MAX में ये problem है, पुराने 737 में क्या ये problem नहीं था, इसके बारे में जारा पताएंगे, ये अगर आप तस्वीर देखेंगे, ये दिखाता है, ये नीचे जो तस्वीर है, ये पुरानी 737-800 जिसे कहते हैं, उस वाला model, और उपर की जो तस्वीर है वो MAX को दिखाता है, तो उपर वाली तस्वीर में अगर थोड़ा सा गौर से देखेंगे, ये एंजिन थोड़ा सा नीचे लगा हुआ है, उसके मुताबिक, ये इसलिए है कि ये 737 MAX जो जहाज है, इस पे एक एंजिन लगा हुआ है, CFN एंजिन कहते हैं इसको, जिसमें इं अगर बचाना है इंजिन में, तो पहली चीज वो क्या करते हैं, इंजिन के सामने का जो हिस्सा है, उसमें एक पंखा या फैन जो होता है, उसको बड़ा करते हैं, तो इसमें वो इतना बड़ा किया हुआ है, कि जब वो हवाई जास के अंदर बिठाया इसको पंख के उपर तो पॉजिशन ठीक नहीं बैठता था, तो उसको थोड़ा उठाना भी था, फिर उसको एक एंगल दिया, तो ये कर कुरके, फिर क्या होता है कि क्योंकि ये इंजिन थोड़ा भारी भी है, तो हवाई जास में एक टेंडनसी आती है कि वो नाक उसका थोड़ा नीचे हो जा तो फिर क्योंकि उसका नोज नीचे हो रहा है, पाइलेट उसको कॉमपनसेट करने के लिए उसको उपर करने की कोशिश करता है, उपर अगर करेगा, तो ये जो एमकैस, आटमाटिक सिस्टेम है, वो सेंसर डर जाता है कि शायद ये जादा उपर ना कर दो, तो इसको करेक् अटमाटिक सिस्टेम में भी ये बात है कि उस पर एक ही संसर था, एक-एक एमकैस में, तो इसलिए भी अगर संसर खराब हो जाता है, तो बड़े जल्दी ये प्रॉब्लम डेवलप होता है, और आखरी बात जो है, कि बोईंग और एरबस में कॉमपटिशन है, ये दो ही घ तो वो कॉमपटिशन में इतना अच्छा नहीं कर पा रहा था, इसी तब उन्होंने ये मैक्स 8 वर्शन जो है, मैक्स 8 वर्शन जो अभी देख रहे हैं, तब इंट्रड्यूस किया था, और इनको 5,000 और इनको मिल चुका है इस वाग, तो आपको क्या लगता है, बोईंग क इस पर बहुत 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 धक्का पहुँचेगा, हैरानगी की बात यह है कि एरबस A320 उसमें भी एक मॉडल है A320 नियो, जिसमें यही इंजिन लगा हुआ है, पर एरबस ने उस इंजिन को फिट करते समय लगता है कि बहतर तरीके से किया है, जिसमें इस तरह क कि मौडिफिकेशन की जरूरत नहीं पड़ी तो अब बात यह है कि इन्हों उन्होंने फ्यूल एफिशेंट एंजिन इंडन बचाने के चक्कर में उन्होंने भी किया इन्होंने भी किया क्योंकि इसमें 15 प्रतिशद का इजाफा है पेट्रोल के कंजम्शन में तो वह को जेल पाई इस मौडिफिकेशन को उन्होंने अपने जहाजों में ढाला तकलीफ नहीं हुई अलग प्रकार के तकलीफ उनके नियो एंजिन्स में हुए हैं पर वो अलग बात है इतने हद तक ग्राउंडिंग करने की जरूरत नहीं पड़ी थी उनको अब इसको ठीक करने के लिए बोईंग को मौडिफिकेशन निकालनी पड़ेगी एमकैस के सिस्टम को बदलना पड़ेगा बदलने के बाद उनको फिर री ट्रेनिंग करनी पड़ेगी इसकी सर्टिफिकेशन लेनी पड़ेगी हर देश में अपने अपने सर्टिफिकेशन के एजनसी हैं अमेरि ग्राफ्ट ग्राउंडिंग से निकल के आएंगे मुक्त हो जाएंगे तब तक कितने एरलाइन बोईंग के ओर को कैंसल कर दें और एरबस को खरीद लें ये कहना मुश्किल है और अगर आठ नौ महीने जो इसमें मिनिमम मुझे लगता है लग सकते हैं उतने ताइम तक ये प ऑडर्ग भी कम हो रहे हैं उनके तो इसमें उनको क्योंकि फीटर के जितने ओडर्ग के पास तकरीबद आधे उसमें से ओडर मैक्स के वर्जिन के लिए हैं तो अगर ये फेल हो गया या एक साल से उपर लग गया और इसको ठीक करने में तो बोईंग के लिए ये ये बहृ पढ़ेगा बहुत नहींगा पढ़ेगा और फेडरेशनल फेडरेल एविएशन अथारिटी की जो आप बात करते हैं उनकी भी कम से कम काफी उनकी माथे पर कलन्ट लगा है इस बात पे कि उन्हों दें ग्राउंडिंग इन एरक्राफ्स की बात भी की है और बहुत लोग एफ के बाद हमें देखना नहीं प्लाएगा ओक्रेडिबिलिटी भी चलेगा हमारे ही देश में कल रात तक डी जी सी ए के प्रवक्ता टेलिविजन पे कह रहे थे कि अभी कोई ग्राउंडिंग की क्या जरुरत है एफ ए ए ने अभी तक इसको चलाया हुआ है बोइंग ने कोई एसी बात नहीं कई हकीकत यह है कि एफ ए ए बोइंग कमपनी की ही बात को लेके उसी पर ठपा लगा रहा था जो किसी भी रेगुलेटरी एजिंसी को नहीं करना चाहिए खुद तुम कुछ प्रहतन करके स्टडी करके अध्यायन करके आपको अपने फैसले पे पहुँचना चाहिए एफ ए ए बोइंग के बातों पर ठपा लगा रहा है भारत का डी जी सी ए एफ ए ए को सुनकर अपना ठपा लगा रहा है इसमें तो आप पैसेंजर को ही खत्रे में डाल रहे हैं और यह मतलब बहुत नुकसान पहुँचाएगा और आगे जाके दिक्कत आएगी इस झाल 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 झाल